नमस्कार फ्रेंड्स, RS Gyan YouTube channel में आपका हार्दिक स्वागत है। जैसा आप देख रहे हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर jee main 2023। हाँ फ्रेंड्स, यदि आपने फीस पेमेंट नहीं किया है तो आप इस एप्लीकेशन को एडिट कर सकते हैं। तो सिंपली आपको यहाँ एडिट एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करना है और यहाँ से आप किसी भी डिटेल को बड़ी आसानी के साथ जो है चेंज कर सकते हैं। फाइनल सबमिट करने से पहले या फीस पेमेंट करने से पहले फॉर्म को अच्छे से जांच लें। यदि फिर भी आपसे कोई मिस्टेक रह गई है और आपने फाइनल सबमिट कर दिया है और पेमेंट के लिए भी प्रोसीड कर दिया है बट पेमेंट आपकी कटी नहीं है, तो आप करेक्शन कर सकते हैं। यदि आपका पेमेंट कट गया है, ट्रांजैक्शन फेल्ड हो गया है, तो उस टाइम आप करेक्शन ना करें, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। तो सिंपली कैंडिडेट्स, वो कैंडिडेट्स जिनकी फीस अभी नहीं कटी है, ट्रांजैक्शन फेल्ड हुआ है बट फीस नहीं कटी है, ठीक है, या फिर फीस के प्रोसेस तक अभी पहुंचे ही नहीं है, पहुंच गए हैं बट फीस बैलेंस नहीं कटा है, तो आप एडिट एप्लीकेशन फॉर्म को बहुत आसानी के साथ कर सकते हैं। यदि फीस कट गई है तो आप एडिट ना करें, इस चीज़ का ध्यान रखें। सिंपली एडिट एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करना होगा। फ्रेंड्स, आप यहां देख सकते हैं लेफ्ट साइड में जो एप्लीकेशन फॉर्म स्टेप बने हुए हैं, contact detail, personal details, Aadhaar details, exam centre details, qualification details, additional emergency document, final submit, कुछ भी चेंज कर सकते हैं। और जैसे मान लीजिए कॉन्टैक्ट डिटेल्स में कुछ चेंज करना है तो सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। डिटेल्स, कॉन्टैक्ट डिटेल्स ओपन हो चुकी। यहाँ पर आप अपना ईमेल और मोबाइल नंबर नहीं बदल सकते, अदरवाइज अपना स्टेट है, इंडिया है, जो भी एड्रेस है आप यहाँ चेंज कर सकते हैं। बहुत ही आसानी के साथ आप एडिट इसमें कर सकते हैं। इसी प्रकार आप यहाँ लेफ्ट साइड में बने हुए कॉर्नर पर आप Aadhaar card details, personal details, exam centre details, qualification, additional emergency contact details, document upload. देखिए, जो मोबाइल नंबर ईमेल वेरीफाई हो चुकी हैं उन्हें तो एडिट नहीं किया जा सकता है, बट बाद बाकी डिटेल्स जो है एडिट हो जाती है। डॉक्यूमेंट अपलोड में फ़ोटो सिग्नेचर हैं या फिर आपका जाति प्रमाण पत्र है भारत सरकार का 1 अप्रैल 2022 के बाद का होना चाहिए। देखिए फ्रेंड्स, ऑनलाइन फॉर्म की वीडियो पहले ही RS gyan YouTube channel पर अपलोड कर दी गई है। पेमेंट दोबारा ना करें, पेमेंट फील्ड अपडेट से रिलेटेड भी वीडियो अपलोड कर दी गई है और फोटो सिग्नेचर में जो एरर आ रहा है उसकी भी video RS Gyan YouTube channel पर अपलोड कर दी गई है। और ये वीडियो जो है आपको फॉर्म में एडिट और मॉडिफाई कैसे करना है और कुछ कंडीशंस हैं और पेमेंट नहीं कटा है तो आप एडिट मॉडिफाई कर सकते हैं और जो अभी प्रोसेस में है वो भी एडिट मॉडिफाई से बड़ी आसानी के साथ कर सकते हैं। अब जैसे मान लीजिए डॉक्यूमेंट्स मैंने चेंज करना है मुझे या फिर क्वालिफिकेशन डिटेल्स में चेंज करना है तो यहाँ पर क्लिक कर दीजिए, वहाँ से आप एडिट कर लीजिए। ठीक है, यहाँ आप देख सकते हैं एजुकेशन डिटेल्स भी यहाँ ओपन हो चुकी है, कुछ भी यहाँ आप देख सकते हैं, एडिट कर सकते हैं। देखिए इधर जो भी चेंज करना चाहते हैं, यहाँ बोर्ड वगैरह है, कुछ गलत भर गया सही कर सकते हैं, नंबर भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ से देखिए हटा सकते हैं, लिख सकते हैं, एडिट कर सकते हैं बहुत आसानी के साथ। और एक चीज़ का विशेष ध्यान रखें, कुछ भी एडिट करेंगे तो जो लास्ट बटन होता है सेव एंड नेक्स्ट, उसका यूज़ ज़रूर करें। एडिट मॉडिफाई करने के बाद कैप्चा फिल करेंगे और सेव एंड नेक्स्ट बटन का यूज़ अवश्य करें, सेव ज़रूर करें। कुछ भी डिटेल आप एडिट कर रहे हैं और पूरा स्टेप बाय स्टेप करते जाएंगे, लास्ट तक पूरा फाइनल सबमिट करना है और पूरा चेक करने के बाद चेक लिस्ट पर टिक करना है, फिर फाइनल सबमिट करना है और फिर से हमें वहीं आ जाना है जहां एडिट एप्लीकेशन फॉर्म और पे एग्जामिनेशन फीस का ऑप्शन आ जाता है। पूर्ण संतुष्ट हो जाएंगे, उसके बाद आप जो है फीस पे करेंगे। यहाँ हमने जैसे डॉक्यूमेंट पर अपलोड पर क्लिक किया तो यहाँ से आप अपना फ़ोटो, सिग्नेचर, जाति प्रमाण पत्र जो भी चेंज करना चाहते हैं चेंज कर सकते हैं। जाति प्रमाण पत्र तो 1 अप्रैल 2022 के बाद का ही आपको लगाना है, 1 अप्रैल 2022 से, ठीक है, और उसके बाद का लगाना है। और कैसे अपलोड करना है फ़ोटो, सिग्नेचर और जाति प्रमाण पत्र, इसका वीडियो पहले से ही RS gyan YouTube channel पर अपलोड है, आप वहाँ प्लेलिस्ट में जाकर वॉच कर सकते हैं, अपनी समस्या का समाधान कर सकते हैं। उसके बाद जो है सेव एंड नेक्स्ट बटन पर आपको क्लिक करना होता है। देखिए जैसे ही हमने सबसे लास्ट में save and next document upload वाले लिंक पर क्लिक किया था, वो अपडेट करने के बाद जब हमने सेव एंड नेक्स्ट किया तो इस प्रकार से आपके सामने चेक लिस्ट ओपन हो जाती है। यानी कि मैंने कुछ पेज को टॉप साइड में हाइड कर रखा है सिक्योरिटी रीजन से। फ्रेंड्स, वीडियो डेमो होता है, आप हमेशा अपनी फ़ोटो, सिग्नेचर, डिटेल्स ओरिजिनल ही प्रयोग करें, जिससे कि आपको लास्ट तक कोई समस्या ना हो। तो मैंने उस पेज को हाइड कर दिया और चेक करके नीचे आ चुका हूँ। इस प्रकार का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा और यहाँ पर चेक लिस्ट करते हुए सारी चेक लिस्ट को चेक करना है कि आपने पूरा फॉर्म को सही से चेक कर लिया कि नहीं कर लिया है। ठीक है, यहाँ पर टिक करेंगे। टिक करने के बाद जो है और ऊपर की तरफ बढ़ाएंगे इसे। इसके बाद यहाँ क्लिक करेंगे और ये देखिए कुछ रह गया है इसमें भी, यहाँ पर टिक करना रह गया है और यहाँ टिक करेंगे। उसके बाद फाइनल सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे और आपके सामने फिर से वही ऑप्शन आएंगे जहाँ से हम स्टार्ट हुए थे। तो फ्रेंड्स, जब फिर से हमने जैसे फाइनल सबमिशन किया है तो फिर से हम वहीं आ गए हैं। और इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें, कुछ भी चीज़ आप एडिट एप्लीकेशन फॉर्म कर रहे हैं वो यहाँ से स्टार्ट होगा। फीस नहीं कटी है तो कर सकते हैं, या फिर प्रोसेस में है तो कर सकते हैं। फीस कट गई है, ट्रांजैक्शन फेल्ड है तो ना करें आप, ठीक है, नहीं तो कुछ गड़बड़ हो सकता है, फिर प्रॉब्लम हो जाएगी आपके लिए। तो विशेष सावधानी बरतें, स्टार्टिंग से ही फॉर्म को अच्छे से भरें और पूरा प्रोसेस आपको बता दिया गया है वीडियो में। और ये जो आप जिस भी स्टेप में करेक्शन कर रहे हैं वो पूरा स्टेप बाय स्टेप लास्ट तक आपको जाना है और फाइनल प्रीव्यू भी आपके सामने आएगा। और उसके बाद चेकलिस्ट इस प्रकार से मैंने आपको बताया था, और करने के बाद सबमिट करेंगे। सबमिट के बाद इस प्रकार का पेज आपके सामने ज़रूर ओपन होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि तभी आपका सबमिट माना जाएगा। और जब इस प्रकार का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा तो यहाँ पर आप एडिट एप्लीकेशन फॉर्म और पे एग्जामिनेशन फीस, ठीक है, ईमेल आपने वेरीफाई कर लिया होगा, नहीं कर लिया होगा तो कर लीजिए। उसके बाद पेमेंट का ऑप्शन आ जाता है, तो फिर हम जो है पे एग्जामिनेशन फीस पर क्लिक करके अपना पेमेंट प्रोसेस इस चीज़ का ध्यान में रखते हुए कि हमने पूरा फॉर्म सही से चेक कर लिया है, उसके बाद पे एग्जामिनेशन फीस पर क्लिक करेंगे और पेमेंट का प्रोसेस जो है उसकी वीडियो मैं चैनल पर पहले ही से अपलोड कर चुका हूँ, ठीक है। पेमेंट दोबारा ना करें, पेमेंट फेलर, पेमेंट अपडेट की वीडियो जो है RS gyan YouTube channel पर पहले से अपलोड है, तो आप उसका पूरा प्रोसेस वहाँ से जान सकते हैं, समझ सकते हैं। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है फ्रेंड्स तो ऐसी मोर अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जब आपकी फीस कट जाती है तो आपके सामने जो है 3 स्टेप आते हैं, कंप्लीट कंप्लीट करके, और डाउनलोड कंफर्मेशन पेज जो लिंक है, बटन है, वो हाईलाइट हो जाता है। और जो मैंने ऑनलाइन फॉर्म की जो फुल प्रोसेस की वीडियो अपलोड की है चैनल पर, वहां पर मैंने बताया है कि फाइनल स्टेटस किस प्रकार होना चाहिए, फाइनल प्रिंट किस प्रकार होना चाहिए और कंफर्मेशन किस प्रकार वहां पर आना चाहिए। तो पूरा स्टेटस वहां दिखाया गया है, तो आप प्ले लिस्ट में जाकर जो ऑनलाइन फॉर्म की वीडियो देख सकते हैं, वहां से अपना फाइनल प्रिंट और डाउनलोड कंफर्मेशन के बारे में जानकारी ले सकते हैं। देखिए फीस जब कट जाएगी आपका तो पूरा यहाँ पर स्टेटस सक्सेसफुली यहाँ दिखाई देना चाहिए। पेमेंट जब आपकी कंप्लीट हो जाती है तो आपके जो पोर्टल पर है वहाँ पर एडिट एप्लीकेशन फॉर्म और पेमेंट का ऑप्शन हट जाता है। वहाँ पर 3 स्टेप होंगे, कंप्लीट, कंप्लीट, कंप्लीट और डाउनलोड कंफर्मेशन पेज। जब तक डाउनलोड कंफर्मेशन पेज का लिंक वहाँ पर ऑप्शन बटन एक्टिवेट ना हो जाए तब तक आपका फॉर्म कंप्लीट सबमिट नहीं है और मैसेज भी आपके मोबाइल पर आ जाता है। इस बात का प्रूफ हो जाता है कि आपका फॉर्म फाइनली सबमिट है।
Finally submit confirmation page related कोई समस्या है आपकी तो RS Gyan YouTube channel पर ऑनलाइन फॉर्म की वीडियो आप देख सकते हैं jee main की, जहां पर आपका समाधान हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये अपडेट आपको कैसी लगी, वीडियो यदि पसंद आया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसे ही मोर अपडेट्स पाने के लिए, वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद, नमस्कार।